बेटा साकेत, मैंने तुम्हारे लिए एक बहुत ही संस्कारी और पढ़ी लिखी लड़की देखी है।
हाँ बेटा, और वो मेरे दोस्त की ही लड़की है। हमें तो वो लड़की बहुत पसंद है। अब तुम दोनों मिलकर बातें करो, फिर आगे शादी का देखते हैं। लेकिन पापा, मैं तो उस लड़की को जानता भी नहीं, तो मैं उससे शादी कैसे कर सकता हूँ?
अरे बेटा, इसीलिए तो कह रहे हैं कि पहले दोनों मिलके बातचीत करो।
नहीं माँ, मैं किसी और लड़की से प्यार करता हूँ और मैं शादी भी उसी से करूँगा। लेकिन उसके माता पिता नहीं मानते। फिर साकेत अपनी गर्लफ्रेंड के साथ शादी मनाकर घर आता है। सुषमा और अशोक जी को बहुत बुरा लगता है, लेकिन वो कुछ बोल नहीं पाते और वो दोनों का स्वागत करते हैं। सीमा एक पढ़ी लिखी और जॉब करने वाली लड़की थी। वही उसकी सास सुषमा पूरी उसकी उल्टी, वो एकदम अनपढ़ होती है। उसमें ना तो पैसों की समझ होती है ना ही दुनियादारी की, जिसके कारण हर कोई उसे बेवकूफ़ बनाता था। ऐसे ही एक दिन,
अरे सुषमा, चलो हम ऑफिस के लिए निकलते हैं, आने में देर हो जाएगी।
फिर अशोक जी साकेत के साथ ऑफिस चले जाते हैं। सीमा ऑफिस के लिए निकलने ही वाली होती है।
अरे बेटा, आज ऑफिस से आते वक्त तुम ये राशन का सामान लेकर आ सकती हो क्या? तेरे पापा को आज आने में देरी हो जाएगी।
नहीं माँ जी, आज ऑफिस के बाद मेरी एक क्लाइंट मीटिंग है, तो मुझे भी देर हो जाएगी। आप ही राशन क्यों नहीं लेकर आती? ये लो, ये पैसे रख लो आप। फिर सीमा अपनी सास को दो हज़ार रुपये देकर वहाँ से चली जाती है। सुषमा अपनी बहू को अपने अनपढ़ होने की बात नहीं बता पाती और वो पैसे लेकर राशन खरीदने चली जाती है। उसे तो ये भी नहीं पता था कि बहू ने उसे कितने पैसे दिए हैं।
अरे भैया जी, मुझे थोड़े चावल और मूंग दाल देना।
फिर दुकानदार चावल और मूंग दाल एक एक किलो की पैक कर देता है।
ये लो पैसे, बचे हुए पैसे मुझे वापस कर देना।
फिर सुषमा उसे पाँच सौ पाँच सौ के चार नोट दे देती है। दुकानदार समझ जाता है कि सुषमा को हिसाब किताब नहीं आता और वो इसी बात का फ़ायदा उठाता है।
माँ जी, पूरे पैसे हैं।
फिर सुषमा सामान लेकर घर आती है। शाम को सीमा भी घर आती है।
बेटी देख, मैंने आज पहली बार राशन की दुकान में जाकर कुछ सामान खरीद के लाई हूँ। तूने तो मुझे पूरे पैसे दिए थे, दाल और चावल दोनों आ गई इसमें।
क्या?
आप ठीक तो है ना माँ जी? मैंने आपको दो हज़ार रुपये दिए थे, इतने में तो पूरे हफ्ते भर का राशन आ जाता, और आपने तो बस एक एक किलो की दाल और चावल ही लाए हैं। सीमा की बातें सुनकर उसकी सास को बहुत बुरा लगता है।
बेटा, मुझे माफ़ कर दे, उस दुकानदार ने मुझसे पैसे लूट लिए। शायद वो जान गया कि मुझे हिसाब किताब नहीं आता। इतना कहकर सुषमा रोने लगती है। अरे माँ जी, आप रोइए मत, कहाँ जाएगा वो दुकानदार, मैं उससे पैसे वापस ले आऊँगी। अब तो सुषमा को भी पता चल गया था कि उसकी सास एक नंबर की बेवकूफ़ और अनपढ़ है। अच्छा माँ जी, मैं सोच रही थी कि मैं मेरी सारी सैलरी आपके पास देती जाऊँ, फिर मुझे जैसे पैसे लगेंगे आप मुझे दे देना। ठीक है बेटा, जैसा तू सही समझे। फिर रात को अशोक जी और साकेत घर आने के बाद सुषमा उन्हें सारी हकीकत बता देती है। बेटा साकेत, हर रोज़ कोई ना कोई मुझे बेवकूफ़ बनाकर पैसे लूट कर जाता है। मुझे तो पढ़ना लिखना भी नहीं आता। मैं अब पढ़ाई करना चाहती हूँ। तू देखकर बताना कि कौन सी ऐसी स्कूल है जो बड़ों को भी पढ़ाती है। अपनी माँ की बातें सुनकर साकेत शौक हो जाता है और सीमा तो डर ही जाती है। लेकिन माँ, आप इस उम्र में पढ़ के क्या करोगी? हम हैं ना आपके लिए।
हाँ माँ, सीमा सही कह रही है। इस उम्र में तो आपको मंदिर जाना चाहिए, भजन कीर्तन में ध्यान लगाना चाहिए। पढ़ लिख कर क्या करोगी आप?
पढ़ने की कोई उम्र नहीं होती बेटा, और वैसे भी भजन कीर्तन करने के लिए वो पढ़ना भी तो आना चाहिए ना।
माँ, अगर आपने इस उम्र में पढ़ने लिखना शुरू कर दिया तो दुनिया वाले क्या कहेंगे? सब लोग हंसेंगे माँ। नहीं माँ, मुझे नहीं लगता कि आपको पढ़ाई करनी चाहिए। आप बस घर के काम में ही ध्यान दो।
इतना कहकर सीमा और साकेत दोनों वहाँ से चले जाते हैं। सुषमा को उन दोनों की बातों का बहुत बुरा लगता है।
देखो सुषमा, तुम नाराज़ मत हो, मैं तुम्हारे लिए अच्छा स्कूल देखूंगा जिससे तुम घर में भी ध्यान दे पाओगी और अपनी पढ़ाई भी पूरी कर पाओगी।
अपने पति की बातें सुनकर सुषमा को बहुत अच्छा लगता है। फिर अगले दिन सीमा अपनी सास के पास आती है। अरे माँ जी, ये लो पैसे रख लो, पूरे बीस हज़ार है। मुझे जब पैसों की ज़रूरत होगी तब मैं आपसे मांग लूँगी। वैसे भी अगर ये पैसे मेरे पास रहें तो खर्च हो जाते हैं, लेकिन आपके पास सेफ रहेंगे। इतना कहकर सीमा उसे बस दस हज़ार ही देती है और वह पैसे सुषमा अशोक जी की अलमारी में रख देती है।
सुषमा, तुम्हारे लिए एक गुड न्यूज़ है। मैंने तुम्हारे लिए एक स्कूल देखा है। अब तुम कल से रोज़ स्कूल जा सकती हो। तुम्हारे स्कूल का टाइमिंग बारह से छः है।
अरे वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है। मैं घर का काम भी कर पाऊंगी और पढ़ाई भी कर सकती हूँ। शुक्रिया अशोक जी। और हाँ, आप साकेत और सीमा को कुछ मत बताना, मैं उन दोनों को सरप्राइज देना चाहती हूँ। अगले दिन सुबह दस होने के बाद सब खाना खा के तीनों भी ऑफिस के लिए चले जाते हैं। फिर सुषमा घर का बचा हुआ काम करके स्कूल चली जाती है। स्कूल में आते ही सभी बच्चे सुषमा पर हंसने लगते हैं और उसका मजाक उड़ाते हैं।
ये देखो दादी अम्मा स्टूडेंट बन के आई है। दादी जी, यहाँ कोई फैंसी ड्रेस कंपटीशन नहीं हो रहा।
हा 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 हा। सुषमा को उन सब की बातों का बहुत बुरा लगता है, लेकिन वो कुछ नहीं कहती। नहीं, अब मैं हिम्मत नहीं हार सकती, अभी पीछे नहीं मुड़ सकती। जो भी हो जाए मैं तो पढ़ाई करके रहूँगी। तभी वहाँ पर उनकी टीचर आती है। गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, आज हमारे बीच एक नया स्टूडेंट आया है। <laughs> मैडम जी, ये कोई स्टूडेंट नहीं है, ये तो दादी अम्मा है। देखो बच्चों, इसमें हंसने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि पढ़ाई की कोई उम्र नहीं होती। बेटा, मैं तो बहुत खुश हूँ कि इन्होंने इतनी उम्र होने के बाद भी पढ़ने की ठान ली है। आप लोगों को इनसे कुछ सीखना चाहिए। आगे से इनका कोई भी मजाक नहीं उड़ाएगा। समझ गए बच्चों? Yes teacher. सुषमा को टीचर की बातें सुनकर बहुत अच्छा लगता है। उनकी टीचर के समझाने के बाद अब बच्चे भी उनका मजाक नहीं उड़ाते थे, उल्टा वो उनकी पढ़ाई में मदद करते थे। स्कूल ख़त्म होने के बाद सुषमा घर आके खाना बनाती है। तभी वो तीनों ऑफिस से घर आते हैं। फिर सीमा सुषमा के पास आती है। माँ जी, मैंने कल आपको पैसे दिए थे ना, आज मुझे वो चाहिए।
ठीक है बेटी।
फिर वो दोनों सुषमा के कमरे में आते हैं। सुषमा अपनी तिजोरी खोलती है।
बेटा ये लो तुम्हारे पैसे।
लेकिन माँ जी, ये तो कम है, मैंने आपको बीस हज़ार रुपये दिए थे और ये तो दस हज़ार ही है।
बेटा मुझे गिनना नहीं आता ना, एक काम करो तुम ही ले लो पैसे।
फिर सीमा अपनी हाथों से तिजोरी से ज़्यादा पैसे निकालती है और अपने कमरे में चली जाती है। अरे वाह, आज तो मज़ा ही आ गया। माँ जी को दस हज़ार दे के उनकी तिजोरी से पचास हज़ार लेकर आई हूँ मैं। अच्छा हुआ जो माँ जी अनपढ़ है। अब से मैं ऐसा ही करूँगी, घर बैठे ही मेरे दो महीने की तनख्वाह लेकर आई हूँ। अब क्या था, कुछ दिन ऐसे ही चलता है। सीमा अपनी सास को थोड़े पैसे देती और उनकी तिजोरी से बहुत सारे पैसे लेकर जाती। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं। फिर एक दिन अशोक जी अपने तिजोरी से पैसे निकालने लगते हैं। अरे सुषमा, तुमने तिजोरी से पैसे निकाले थे क्या? नहीं जी, मैं क्यों पैसे निकालूंगी, यहाँ पर एक लाख रुपए कम है। क्या एक लाख?
अशोक जी, मुझे सीमा हमेशा पैसे रखने के लिए देती है। वो हर बार मुझे बीस हज़ार रुपये रखने के लिए देती है, फिर कुछ दिनों बाद वो पैसे लेकर जाती है, लेकिन वो खुद ही अपने हाथ से पैसे लेती है, क्योंकि मुझसे कम दिए जाते थे, क्योंकि मुझे हिसाब नहीं आता था।
अशोक जी को सीमा की चालाकी का पता चल जाता है, लेकिन वो सुषमा से कुछ नहीं कहते।
देखो सुषमा, अब से तुम पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान दिया करो और हिसाब किताब की बातें सबसे पहले सीख लेना। मैं वैसे तुम्हारी टीचर से बात कर लूँगा, वो तुम्हारी एक्स्ट्रा की ट्यूशन्स भी ले लेंगे। तुम बस पढ़ाई में ध्यान देना।
ठीक है अशोक जी। फिर सुषमा अपने स्कूल चली जाती है। धीरे धीरे सुषमा अपनी पढ़ाई में तेज़ होने लगी थी, अच्छी तरह से पढ़ने लिखने लग गई थी। उसकी टीचर ने उसे एक्स्ट्रा ट्यूशन लेकर हिसाब किताब भी सिखाया था। सुषमा अब रात रात जागकर पढ़ाई करती थी। अब उसे पैसों के बारे में भी अच्छी खासी समझ आ गई थी। एग्ज़ाम में भी सुषमा अब अच्छे नंबर से पास हो जाती है। अपनी बीवी की तरक्की देखकर अशोक जी भी बहुत खुश होते हैं। अब वक्त आ गया है, हमें अपने बच्चों को सब बता देना चाहिए।
तुमने सही कहा सुषमा, लेकिन अब नहीं। जब तक मैं नहीं कहता तब तक तुम किसी को कुछ भी मत बताना।
उसी दिन शाम को सीमा वापस पैसे लेकर अपनी सास के पास आती है। माँ जी, ये लो, पूरे बीस हज़ार रुपये है। तभी सुषमा वो पैसे गिनने लगती है। उसे पता चलता है कि वो तो बस पाँच हज़ार रुपये ही थे।
अरे सीमा, लेकिन ये तो बस पाँच हज़ार रुपये ही है।
अरे माँ जी, आपको कहाँ गिनना आता है?
ठीक है, तो मैं साकेत और तेरे पापा के पास जाती हूँ, फिर उनसे ही गिनवा लेंगे। वो ही बता देंगे कि ये पाँच हज़ार है या बीस हज़ार।
नहीं नहीं माँ जी, इसकी क्या ज़रूरत है, आप बस ये पैसे अलमारी में रख दीजिए। उन दोनों की आवाज़ सुनकर साकेत और अशोक जी वहाँ पे आते हैं।
अच्छा हुआ जो तुम दोनों आ गए। ये देखो, बहू ने अपनी पूरी तनख्वाह बीस हज़ार रुपये मुझे दिए हैं, लेकिन जब मैंने पैसे गिने तो ये तो बस पाँच हज़ार रुपये ही थे। उन दोनों को वहाँ पे देख सीमा बहुत डर जाती है, पर उसे ये समझ में नहीं आता कि उसकी सास हिसाब किताब में इतनी तेज़ कब से बन गई। साकेत भी अपनी माँ को पैसे गिनते हुए देखकर दंग रहता है। ये सब क्या है सीमा, तुमने माँ को बीस हज़ार बोलकर बस पाँच हज़ार रुपये दिए?
नहीं साकेत, माँ जी झूठ बोल रही है, इन्हें कहाँ गिनना आता है, इनसे सुनने में भी गलती हो गई।
सुषमा झूठ नहीं बोल रही, झूठ तो सीमा बोल रही है। इसने पहले भी ऐसा ही किया है, हमेशा बीस हज़ार बोलकर ये सुषमा को कम पैसे देकर जाती थी। ऐसे कर करके मेरे अलमारी में एक लाख रुपए कम है।
अपनी पापा की बातें सुनकर साकेत को सीमा पे बहुत गुस्सा आता है और वो उसे थप्पड़ मार देता है। तुम्हें शर्म नहीं आती अपने ही घर वालों को ऐसे लूटते हुए? मुझे माफ़ कर दो साकेत, माँ जी, पापा जी, मुझे माफ़ कर दो, मैं लालच में आ गई थी। लेकिन माँ, आपको कैसे पता चला कि पैसे कम है?
बेटा, अब मैं पढ़ लिख सकती हूँ। तुम तीनों के ऑफिस चले जाने के बाद मैं स्कूल जाया करती थी। शुरू शुरू में मुझे बहुत दिक्कतें आई, लेकिन मैंने मेरी जिद नहीं छोड़ी और मैं तो एग्ज़ाम में भी अच्छे नंबर से पास हो गई हूँ।
सुषमा की बातें सुनकर वो दोनों भी बहुत खुश होते हैं। अरे वाह माँ, ये तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन माँ, उस दिन के मेरे बर्ताव के लिए मुझे माफ़ कर दो, मैंने आपको बहुत अंडर एस्टिमेट किया। हाँ माँ जी, मुझे भी माफ़ करो, मैंने आपके अनपढ़ होने का बहुत फ़ायदा उठाया है। आगे से मैं ऐसा नहीं करूँगी।
कोई बात नहीं बेटा, तेरे पापा मेरे साथ हमेशा से थे, उन्हीं की वजह से मैं आज पढ़ लिख पाई हूँ। ऐसे ही हर रोज़ एक नई कहानी देखने के लिए हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।